मैं आपसे आखरी बात कहना चाहता हूँ पार्लमेंट में मैंने अदानी जी की बात उठाई बाशन दिया जैसे ही मैंने अपना पार्लमेंट में अदानी जी का बाशन दिया वैसे ही बीजेपी ने मेरी लोग सभा की जो सदस्यता है उसे रद कर दी खतम कर दी आप सोचिए अदानी जी की रक्षा करने के लिए एक दम मेरी लोकसवा की जो सदस्यत आती है उसको कैंसल कर दिया मुझे कोई फर्ग नहीं पड़ता करिये जितना करना है मैं सच्चाई बोलता हूँ और देश के सामने एक सच्चाई अदानी जी है पोर्ट्स देख लीजिए एरपोर्ट्स देख लीजिए इंफ्रस्ट्रक्चर देख लीजिए गान के साइलोस देख लीजिए हर जगे आपको अदानी जी दिखाई देंगे अदानी जी किसानों के जेब में से हर रोज जेब में से आपका पैसा लिया जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर में डीजल में पेट्रोल में फर्टिलाइजर में आपके जेब में से पैसा निकलता है और सीधा इन दो उदियोग पतियों के जेब में जाता है मैंने मीडिया की बात की मैंने मजाग में कहा की मीडिया वाले हमारी मीटिंग तो दिखाएंगे नहीं मोधी जी का चैरा 24 गंता दिखेगा शिवराज जी का चैरा 24 गंता दिखेगा क्यों क्योंकि इनका रिमोट कंट्रोल अदानी जी के हाथ में है देखिए ये मुस्कुरा रहे हैं प्रेस वाले मुस्कुरा रहे हैं इनके बिचारी की गलती नहीं है ये रिपोर्टर है इनकी गलती नहीं है ये सचाई जानते हैं रिमोट कंट्रोल पीछे से कंट्रोल गपता है एक और सच्चाई है और वो सच्चाई साइद अदानी जी से भी बड़ी सच्चाई है कुछ दिन पहले बीजेपी ने महिला अरक्षन की बात की महिला अरक्षन में हमने एक सवाल उठाया कॉंग्रेस पार्टी ने उठाया बीजेपी ने कोई जवाब नहीं दिया हमने दो चीज़े कही हमने पहले कहा देखिये यह महिला अरक्षन जो आप कर रहे हूँ या अच्छा है इसको करना चाहिए मगर इसमें आपने दो चोटी सी लाइने लिख रखी है सबसे पहले इन लाइनों को आप मिटाईए लाइन क्या थी एक लाइन थी कि महिला अरक्षन से पहले सर्वे करने की ज़रूरत है और दूसरी लाइन महिला अरक्षन करने से पहले हमें जो डी नोटिफिकेशन होता है उसको करना है इससे क्या होगा इससे महिला अरक्षन दस साल बाद होगा आज नहीं होगा तो हमने कहां पहले ये दो लाइनों को आप बदल लिए और उसके बाद हमने और भी गहरी चीज़ कही और सवाल पूछा कि महिला अरक्षन में OPC अरक्षन क्यों नहीं है OPC अरक्षन महिला अरक्षन में आपने क्यों नहीं दिया नरेंद्र मोधी जी आप कहते हैं कि आप OPC के लिए काम करते हैं आप OPC के नेता हैं तो आपने महिला अरक्षन के अंदर के बीच में OPC अरक्षन क्यों नहीं किया अब बाशन से पहले मैंने आक्रे देखे और मैं हैरान हो गया बाई और वेन और नरेंद्र मोधी कहते हैं कि BJP में OPC के MLA और MP है सबसे पहले कॉंग्रेस के तीन तीन चीफ मिनिस्टर OPC हैं ये याद रखी आप हमारी चार सरकार हैं तीन हमारे OPC चीफ मिनिस्टर हैं दूसरी बात आप पार्लिमंट में विदान सभा में चले जाएए और BJP के किसी भी MLA से पूछ लीजिए MP से पूछ लीजिए आप से कुछ पूछा जाता है क्या जब कानून बनाए जाते हैं आप से कुछ पूछा जाता है आपको कहेंगे भईया हमार से कुछ कोई नहीं पूछता कानून RSS वाले लोग बनाते हैं कानून अपसर बनाते हैं कानून BJP के MLA और MP नहीं बनाते हैं सच्चाई भाईयों और बैनों एक और है सच्चाई यह है कि हिंदुस्तान को 90 अपसर चलाते हैं Cabinet Secretary और Secretary of Government of India हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं नपे लोग यह कानून बनाते हैं यह निर्ने लेते हैं पैसा किदर जाएगा कितना पैसा कहा जाता है अब मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ BJP के 10 साल से सरकार है 90 अपसर Secretary हिंदुस्तान को चलाते है मैं हिंदुस्तान के सब OBC से पूछना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी कहते हैं आपकी भागिदारी है हिंदुस्तान की सरकार में मध्यप्रदेश की सरकार में आप मुझे बचा दो इन 90 अपसरों में से OBC कितने है OBC के अबादी कितनी है पहले यह बताओ कितनी अबादी है OBC की हिंदुस्तान में देखो कोई जवाब नहीं दे सकता कोई जवाब नहीं दे सकता क्यों क्योंकि कास सेंसस नहीं हुआ है बाईयों और बैनों लग बग OBC बाईयों की बैनों की 50 प्रतिशद अबादी है इन दुस्तान में बात समझे अबादी 50 परसेंट है और 90 में से तीन अपसर OBC के है और एक और मजबदार बात बताता हूँ दो साल पहले आप देखते तीन साल पहले आप देखते तो हिंदुस्तान की सरकार में नरेंद्र मोदी जी की सरकार में 90 में से शूनिय अपसर OBC से थे यह देश की सक्चाई है नरेंद्र मोदी जी OBC के लिए दलितों के लिए आदिवासियों के लिए काम नहीं करते हैं आपका ध्यान इदरोधर करते हैं दूसरा सवाल आपसे पूछता हूँ हिंदुस्तान की सरकार का बड़े बज़ेट लाकों करोड रुपे का बज़ेट है मैं आपसे पूछता हूँ ये जो तीन ओभी से अफसर है इनकी भागीदारी कितनी है ये बज़ेट पे कितने रुपे पर निर्ने लेते मुझे बता दो मैं आपको बताता हूँ तकरीबन 45 लाख करोड रुपे का बज़ेट है आप मुझे बताओ OBC अपसर कितने रुपे पर निर्ने लेते हैं मुझे बता दो नरेंद्र मोदी जी की OBC की सरकार है सब शान्त किसे को नहीं मालूम क्यूं ये आपको नहीं बताना चाहते है आपकी सच्चाई आपको नहीं बताना चाहते है सच्चाई भाई और बैनों ये है कि हिंदुस्तान के पूरे बज़ेट में पाँच परसेंट की भागिदारी OBC के अपसरों के हाथ में है OBC अपसर तीन है नपे में से और पाँच परसेंट बज़ेट को कंट्रोल करते हैं ये है नरेंद्र मोदी जी का काम नरेंद्र मोदी जी OBC की सरकार ने चलाते है नरेंद्र मोदी जी का काम जो RSS ने उनको दिया है आपका ध्यान इदर उदर करने का है नफरत फैलाने का है हिंसा फैलाने का है अगर सच मुझ में नरेंद्र मोदी जी OBC के लिए काम करते थे तो 90 में से 3 अपसर OBC के कैसे है 3-4 साल पहले एक भी अपसर नहीं था OBC का हिंदुस्तान को तो ये चलाते है शिक्षा में कितना पैसा जाएगा स्वास में कितना पैसा जाएगा नारेगा कैसे बनेगा बोजन का अधिकार कैसे डिजाइन होगा ये तो ये अपसर निर्ने लेते हैं भाई और बहनों OBC की सरकार नहीं है और देखिए जैसे ही मैं ये बात कहता हूँ आप नोट करना आज मैंने हैं खुले में ये बात बोली है ये सारे के सारे TV कैमरा बंद हो जाएंगे आप देख लेना ये सारे के सारे बंद हो जाएंगे क्योंकि जो सचाई है देश